Flourishing, Comparison of Societies and Cultures. आप चाहे वेलबींग हो, चाहे हैप्पीनेस हो, चाहे मेंटल हेल्थ हो, चाहे किसी और किस्म का सोसाइटी का कोई पैरामीटर हो, हमने कंपैरिजन तो करना है, सिमिलैरिटीज़ तो देखनी है, जनरलाइजेशन, एप्लीकेबिलिटी, यूनिवर्सैलिटी तो देखनी है, क्योंकि ये डिसिप्लिन और ये अप्रोच ही क्रॉस कल्चरल है। तो Flourishing पे भी ये स्टडी हुई है। इन्होंने जिन मुल्कों में की वो आप देख रहे हैं, USA, China, Sri Lanka, Cambodia and Mexico. तो ये एक ही Flourishing का स्केल है। ये आर्टिकल इस रेफरेंस में मौजूद है। वैसे भी अगर आप Flourishing, ग्लोबल Flourishing प्रोजेक्ट पे क्लिक करें, फ्रंटियर इस जर्नल का नाम है, इसमें पूरा आर्टिकल निकल आता है। उसको यहाँ मैंने समराइज़ किया है। ये जो सिक्स डोमेन्स हैं इनके अंदर इस तरह के सवाल हैं। आम तौर पे मेरी सेहत जो है वो बहुत इत्मीनान बख्श है, मेरी ज़हनी सेहत के हवाले से मुझे कभी कोई मसाइल नहीं हुए, मैं अपनी रोटी कपड़ा मकान के लिए कभी परेशान नहीं हुआ, मैं अपनी तमाम ज़रूरियात सहूलियत सहूलत से पूरी कर लेता हूँ, कर लेती हूँ, मुझे पता है मैं ज़िंदगी में क्या करना चाहती हूँ और उसके लिए मुझे क्या करना है, मेरे इर्द गिर्द अक्सर लोग मोहब्बत करने वाले हैं और मैंने अपने रिश्तों को निभाया है। मसलन ये वो सवालात हैं, बारह सवालात हैं, सिक्स डोमेन, हर एक में दो सवाल हैं। मेरी ज़िंदगी मेरी ख्वाहिशों के मुताबिक है और मैं उससे मुतमईन हूँ। अच्छा, अब इन बारह के ऊपर छः डोमेन्स के ऊपर उन्होंने पांच कंट्रीज़ को कंपेयर किया है। अब इससे जो ह्यूमन Flourishing का नॉलेज है उसमें पांच कल्चरली अलग अलग किस्म की आबादियां हैं, उनकी पॉपुलेशंस हैं। देखें ना, कंबोडिया, चाइना, श्रीलंका और यूएसए। तो आपको ये नज़र आएगा कि ये डिफरेंट कल्चर्स में Flourishing देखी गई है। अब हैप्पीनेस और लाइफ सेटिस्फैक्शन को छोड़ दें तो जो यूएस के रिस्पोंडेंट्स हैं, यूएस के जो लोग हैं जिन पे इन्होंने ये सवाल उनसे पूछे, वो हालांकि उनके पास सबसे ज़्यादा फाइनेंशियल और मटेरियल स्टेबिलिटी है, लेकिन वो बाकी जो डोमेन है Flourishing की, रिलेशनशिप, पर्पस, मीनिंग, लेकिन बाकी चीज़ों में mental health, relationships, character, meaning and purpose, इनमें अमेरिकन इन गरीब नेशन से पीछे थे, हालांकि वो मटेरियली और फाइनेंशियली स्टेबल थे। चाइना के जो लोग हैं उनका सबसे जो स्कोर था बाकी कंट्री से ज़्यादा वो क्लोज रिलेशनशिप्स में था, ये रिश्तों के मामले में।
और हेल्थ में था, यानी वो हेल्थ का और रिश्तों का बहुत ध्यान रखते हैं। इस मामले में वो बड़े मुतमईन हैं और फल फूल रहे हैं। लाइफ सेटिस्फेक्शन एंड हैप्पीनेस के अलावा जो कंबोडिया का मुल्क है, इतनी मसाइल से गुजर चुका है, गुर्बत भी है, पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी भी है, वो कैरेक्टर और वर्च्यू में कंबोडिया वाले बाकियों से बेहतर थे। मैक्सिको हालांकि फाइनेंशियल एंड मटेरियल स्टेबिलिटी यानी पैसे और इकोनॉमिक्स और अफोर्डेबिलिटी और उस मामले में जो है वो पीछे थे, सबसे पीछे थे, लेकिन उनकी सबसे ज़्यादा ज़िंदगी का जो मकसद और मतलब है, यानी उन ज़िंदगी का मफहूम क्या है और ज़िंदगी का मकसद क्या है, इसमें सबसे ज़्यादा थे उनके स्कोर मैक्सिको के गरीब लोगों के। श्रीलंका के लोग जो हैं वो सबसे ज़्यादा नाखुश थे और सबसे ज़्यादा डिससेटिस्फाइड थे लाइफ से। अब फिज़िकल और मेंटल हेल्थ डोमेन में बड़ा इंटरेस्टिंग आया कि जो चाइनीज़ लोग थे और मैक्सिकन और कंबोडियन उनके बाद थे, वो अपनी हेल्थ को बड़ा पॉजिटिवली असेस कर रहे थे, बहुत ऊंचा रख रहे थे, और श्रीलंकन और जो अमेरिकन है वो अपनी हेल्थ को काफ़ी लो रेट कर रहे थे। लेकिन जो नेशनल वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने या डब्ल्यू एच ओ वगैरह ने जो सर्वे किया हुआ है उसमें वो एक्चुअली उल्टा पेश कर रहे हैं। तो जो लोग रेटिंग कर रहे हैं और जो ऑब्जेक्टिव रेटिंग आई है डब्ल्यू हु की, वो फ़र्क थी। लोग कह रहे हैं हमारी हेल्थ अच्छी है, वो कह रहे हैं नहीं इनकी हेल्थ अच्छी नहीं है। तो that was an interesting thing. सवाल जो Flourishing के हवाले से हैं, ये हमारी सोसाइटी का तो नहीं हुआ, लेकिन अब हम श्रीलंका, कंबोडिया, मैक्सिको, इन चाइना, मतलब इनमें किन से करीब है या अमेरिका से करीब है, तो इनकी पिक्चर आपको पेश हुई है स्टडी में। But the partnership as the world map shows has extended to lot of other countries. We have now started working on flourishing of students and young people, और इसमें इंडिया से लेके और तकरीबन पूरी दुनिया में अब Flourishing को कंपेयर किया जा रहा है। क्या हम फ्लरिश कर रहे हैं? As an individual I may be or may not be, but as a society क्या हम फल फूल रहे हैं? बहुत सी बातों इसके जवाब आएंगे। मेरा अपना इसका एक जवाब है, वो ये कि तमाम सब कुछ होने के बावजूद भी हम फल फूल रहे हैं, हम रुके नहीं हुए। अपने रुकी हुई तबाह हुई भी सोसाइटीज़ देखें, हम तूफ़ानों से लड़ते हैं लेकिन हम फल फूल रहे हैं। क्या एक्सप्लेनेशन है ये जो डिफरेंसेस हैं Flourishing की? क्या इसका ताल्लुक लोगों की साइकी से है, उनके रिलीजियस बिलीफ से है, उनकी कंटेंटमेंट से है, उनकी नेचर से है, उस इलाके से है, उस इलाके की पॉलिटिक्स से है? अमीर मुल्क के अंदर क्यों कैरेक्टर और पर्पस में वो रेट कम कर रहे हैं, मेंटल हेल्थ को कम रेट कर रहे हैं, रिश्तों में उलझे हुए हैं, रिश्तों में मुसीबत है। सो, मैंने तकरीबन इनमें कुछ कल्चर देखे हुए हैं, कहीं रह के भी देखे हुए हैं, कुछ कल्चर बिल्कुल मैंने नहीं देखा, ना मैं कंबोडिया गई हूँ ना चाइना।
but uh, I have some idea of the things in their culture. So we keep uh, working on this model. ये एक आसान मेजरमेंट है Flourishing की। हमने अभी मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स यंग लोगों पे की है। मेंटल हेल्थ की रेटिंग्स, मीनिंग एंड पर्पस की यंग लोगों में बहुत कम आ रही हैं, इसका मतलब है उस पर काम करने की ज़रूरत है। हमने रिसेंटली एक रिसर्च की है कि अगर आप अपने आप को माफ़ कर दें तो आपकी जो Flourishing है वो बेहतर होती है, और अपने आप को माफ़ करने के लिए आपके अंदर करेक्टर और वर्च्यू यानी अच्छे खसाइस, खूबियाँ होनी चाहिए।